क्या पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने कोई गवर्नमेंट लेटर मांगा है बीसीसीआई से, या फिर क्या चैंपियंस ट्रॉफी से रिलेटेड किसी भी गवर्नमेंट लेटर की मांग कर सकता है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड बीसीसीआई से? जी नहीं। हमें ये समझने की ज़रूरत है कि ये एक आईसीसी का इवेंट है जिसका होस्ट पाकिस्तान है, मगर ये इवेंट आईसीसी ने ऑर्गेनाइज करना है और आईसीसी ही तमाम टीम्स को इस इवेंट में इनवाइट करेगी। कुछ दिन पहले एक न्यूज़ आई और पाकिस्तानी न्यूज़पेपर ने भी इंडियन न्यूज़ एजेंसी का हवाला देके उस न्यूज़ को कोट किया, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं हो सकता कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड बीसीसीआई से कहे कि अगर आप पाकिस्तान नहीं आ रहे तो हमें आप अपनी गवर्नमेंट से एक ऑफिशियल लेटर लेके दें जिसमें लिखा जाए कि हम पाकिस्तान आपको आने की इजाज़त क्यों नहीं दे रहे। ऐसी कोई भी मांग पीसीबी नहीं कर सकता। लेकिन जी हाँ, आईसीसी ऐसी मांग ज़रूर कर सकता है। कल मीटिंग होने जा रही है श्रीलंका कोलंबो में, आईसीसी का एनुअल इजलास होने जा रहा है जिसमें सारे कंट्रीज़ के रिप्रेजेंटेटिव्स आएंगे। उसमें सिर्फ चैंपियंस ट्रॉफी का बजट पेश किया जाएगा। फिर भी अगर उसमें बीसीसीआई के रिप्रेजेंटेटिव जय शाह अगर कोई बात करते हैं हाइब्रिड से लेके, तो उनको सबसे पहले कहा जाएगा कि अपनी गवर्नमेंट से लेटर ला के दें। वो पीसीबी नहीं कहेगा, वो आईसीसी का काम होगा कि एक रिटर्न लेटर ला के दें। और देखें, ये एक समझने की ज़रूरत है कि वो रिटर्न लेटर कोई आम बात नहीं है। आप जैसे हमारे जैसे फैंस जो हैं सोशल मीडिया पे, वो तो कह देते हो भाई जय शाह का बाप इंटीरियर मिनिस्टर है, वो अपने फादर से जो है वो लेटर लेके आ जाएंगे और वो पीसीबी के मुंह पे मार देंगे, आईसीसी के मुंह पे मार देंगे। ऐसा नहीं है मेरे भाई, वो लेटर लेना एक बहुत बड़ी चीज़ है। वो लेटर इतनी आराम से नहीं दिया जा सकता। आज तक वो लेटर नहीं दिया। बीसीसीआई ने कितनी बार मना किया कि हम आपके साथ नहीं खेलेंगे। नजम सेठी के दौर में भी नजम सेठी इंडिया गए थे शहरियार खान के साथ 2014 में, उन्होंने लेटर मांगा था, बीसीसीआई ने लेटर नहीं दिया था क्योंकि वो थी बायलैटरल सीरीज़ की बात। वहाँ पे क्लॉज था कि गवर्नमेंट मना कर दे तो हम आपको नहीं आने देंगे, और उन, उन्होंने कहा हमारी गवर्नमेंट ने मना कर दिया। तो इंडियन गवर्नमेंट वर्बली तो मना करती रही है आज तक, लेकिन लेटर नहीं दिया। जब आप लेटर देते हैं ना, उस लेटर में फिर आपने डिप्लोमेटिक रिलेशंस और रीजंस बहुत सारी चीज़ें लिखनी होती हैं, फिर वो चीज़ें आपको प्रूफ भी करनी पड़ जा सकती हैं। अभी तो जैसे इंडियन गवर्नमेंट पाकिस्तान पे बहुत सारे इल्ज़ाम डाल देती है ना, फिर अगर वो लेटर देंगी तो उसमें उनको रीजंस भी लिखने होंगे, और रीजंस लिखने होंगे तो वो रीजंस आपको प्रूफ भी करने पड़ेंगे। या फिर क्या होगा कि उस लेटर से ये होगा कि पाकिस्तान भी अगली बार लेटर लेके आईसीसी को दे देगा। तो ये लेटर पाकिस्तान बोर्ड नहीं मांग सकता, ये लेटर अगर मांगेगा तो आईसीसी मांगेगा, और ये लेटर इतनी आसानी से इंडियन इंटीरियर मिनिस्ट्री या Indian government, Indian sports ministry नहीं दे सकती, क्योंकि उस लेटर के रिपरकशंस बहुत ज़्यादा हो सकते हैं। वो कोई आम बात नहीं है, वो आप और मैं नहीं समझ सकते कि वो लेटर एक ऑथेंटिक चीज़ हो जाती है, उसमें कितना कुछ लिखा हुआ होता है और वो सब कुछ सही साबित होना भी चाहिए।
तो इतना आसान नहीं है कि इंडियन बोर्ड उठा के कोई भी लेटर अपनी गवर्नमेंट से लेके आईसीसी को दे देगा। तो होनी है नहीं होनी वो बात की बात है, पाकिस्तान में स्टेडियम भी रेडी होने नहीं होने वो बात की बात है, लेकिन इतना आसान लेटर लेना नहीं है। हो सकता है वो दे भी दें। दूसरी बात यह कि पीसीबी उसकी डिमांड नहीं कर सकता, आईसीसी उसकी डिमांड करेगा। अगली बात, अगली बात यह कि कल कोलंबो में मीटिंग होने वाली है, उसमें सिर्फ और सिर्फ चैंपियंस ट्रॉफी का बजट अप्रूव होगा, उसमें कोई वेन्यू डिस्कस नहीं होगा। अगर वेन्यू डिस्कस होता है तो आईसीसी कहेगा कि आप अपनी गवर्नमेंट से पूछें या हमें लेटर ला के दें।